नाम है?
राजेश तो
जो तबीयत बिगड़ी है, क्या खाया था जिसकी वजह से तबीयत बिगड़ी है?
ये फूल गोभी आलू सब्जी बनाई, उसमें पता नहीं जहर लगा मिला दिया होगा किसी ने ऐसा ऐसे ही। उसमें सब लोगों ने खाना खाया तो
कहाँ से लेके आए थे?
गड़िया से, सलेमपुर गड़िया।
तो कितने लोग बीमार हुए थे टोटल?
ये सब आठ आठ लोग हैं, आठों लोग, दो लोग खत्म हो गए। बाप बेटा।
से जानकारी प्राप्त हुई कि इरशाद और उनके पुत्र आसिफ को फूड पॉइजनिंग के कारण डॉक्टर हरदत्त द्विवेदी अस्पताल फर्रुखाबाद ले जाया गया है। तत्काल थाना अध्यक्ष और मैं स्वयं डॉक्टर हरदत्त द्विवेदी अस्पताल में उनके बेहतरीन इलाज के लिए संपर्क किए। डॉक्टर द्विवेदी के द्वारा ये अवगत कराया गया कि इरशाद और उनका पुत्र आसिफ हॉस्पिटल तक आते आते ही फूड पॉइजनिंग के कारण दुर्भाग्यपूर्ण उनका निधन हो गया है तथा उनके एक पुत्र और दो पुत्रियां अस्पताल में बेहतरीन इलाज किया जा रहा है। हम लोग वहीं पर उपस्थित रहते हुए उनका इलाज करवाए हैं। इसी बीच इरशाद की पत्नी और एक बच्ची के और फूड पॉइजनिंग की उपचार के लिए गांव से लाके गए डॉक्टर द्विवेदी के हॉस्पिटल में एडमिट करा दिया गया, जो कि सभी लोग उपचार होने के कारण खतरे से बाहर हैं। जो दुर्भाग्यपूर्ण इरशाद और उनके पुत्र का निधन हुआ है, उनके पोस्टमार्टम के लिए उनके सबको सम्मानपूर्वक मर्चरी में भेज दिया गया है। इसके अलावा उनके गांव जो गढ़िया गांव है, वहां पर स्वास्थ्य सेवाओं और खाद्य निरीक्षक को एस डी एम साहब से अनुरोध किया गया है कि वहां पर तैनाती करते हुए पूरी तरह से उस गांव के और उसके आसपास जहां से फूड पॉइजनिंग या सब्जी लाने की बात प्रकाश में आई है, उसकी जांच करके कार्रवाई की जाएगी।